जीवन अच्छा हो और सुख सुविधाओं से भरपूर हो ये कौन नहीं चाहता है हर कोई अपने परिवार के बहतर जीवन के लिए दिन रात कड़ी मेहनत करता है लेकिन कई बार उसके बाद भी मन चाहा फल नहीं मिल पाता है कई बार बिना बाद के भी पैसा खर्च हो जाता है वास्तु शास्त्र के नुसार कई चीजे ऐसी होती है जो वास्तु दोश से प्रभावित होती है और इससे विक्ति की तरक्टी में बाधा आती है ऐसे में अगर आप अपने जीवन में सुक सम्रद्धी चाहते हैं तो आपको निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। घर की तिजोरी का मूँ हमेशा उत्तर या पूर्व दिशा की और रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में कभी धन की कमी नहीं होती और तिजोरी गहनों और पैसों से भरी रहती है। वहीं अगर आपने तिजोरी का मूँ पश्चिम या दक्षिल दिशा में रखा है तो इससे आपको धन की हानिकार सामना करना पड़ सकता है। कूडेदान की इस दिशा में रखा है इसका असर भी हमारे आर्थिक जीवन पर पड़ता है। मानेता है कि अगर कूडेदान को उत्तरपूर यानि इशान कोड में रखा जाए तो इससे धन का नाश होता है। इशान कोड में गंदेगी जीवन पर बुरा असर डालती है। इसलिए कभी भी इशान कोड में कूडेदान को ना रखें। कुछ अन्य उपाए भी हैं जिसको करने से धन की कमी नहीं होगी। जाने क्या है। अगर तुल्सी का पौदा घर की पूर्विय उत्तर दिशा में लगा हो तो व्यक्ति को आर्थिक रूप से लाब होता है। साथ ही मानसिक और शारिक लाब भी होता है। घर में अगर शीशा पश्चिन दिशा या दक्षिन दिशा में लगा हो तो इसे तुरंद हटा लें। इससे व्यक्ति या घर की प्रगती में बाधा आती है। वास्तु शास्त्र के अनुसार कभी भी चलते होए गहनों को नहीं पहना चाहिए। इससे तरक्की में बाधा आती है। घर के चारो तरफ अगर खुली जगा हो तो घर में धन और वैभग की बरकत रहती है घर की उचाई की भी वास्तु शास्त्र में महतता है ये दक्षिन और पश्शिम भाग में ज्यादा उत्तर और पूरु भाग में कम होनी चाहिए इसे व्यक्ति को काम में सफलता हासिल होती है घर का कुड़ेदान या कचड़ा उत्तर पूर्व यानी शान कोड दिशा में न रखें इसे धन का नाश होता है वास्तु शास्त्र के नुसार अगर नल से पानी टपक रहा है तो इसे व्यक्ति और आर्थिक नुक्सान होता है साथ ही धन भी बेवजा खर्च होता है अगर घर का रसोई घर आग्रेंग कोड दक्षिन पूर्व दिशा में हो तो बहतर होता है अगर पश्शिम दिशा में रसोई होती है तो धन का आग्मन बहतर होता है लेकिन बरकत नहीं रहती है अगर घर में तिजोरी की दिशा सही हो तो आर्थिक जीवन बहतर होता है वास्तु शास्त्र के नुसार तिजोरी को दक्षिन की दिवार से सटा कर रखें ये इस तरह रखें कि इसका मुँ उत्तर दिशा की और रहे वास्तु शास्तु के नुसार घर में किसी भी सीडी के नीचे का बार जम्मा नहीं होना चाहिए इससे धन का नुकसान होता है घर की दिवारों पर जहां सुन्दर तस्वीरें लगाने पर घर की खुबसूरती बढ़ जाती है वही धन दौलत में वृद्धी होती है वास्तु शास्तु के नुसार घर के दक्षण और पूर्व दिशा की दिवारों में प्रकृती से जुड़ी चीजों की तस्वीर लगाने चाहिए ऐसे में वास्तु कहता है कि अपने घर में मा लक्ष्मी और कुबेर की प्रतिमा को शुब स्थान पर जरूर रखें इसके लिए वास्तु में घर की उत्तर दिशा शुब होती है धन प्राप्ति के लिए उत्तर दिशा वास्तु शास्त्र में अच्छी मानी गई है